Hello friends, this is S P Singh and welcome to Smarter EveryDay. प्यारे दोस्तों, सीटेट फोर्टीन फिफ्टीन दिसंबर को दिसंबर को टारगेट करते हुए हमने CDP CLASSES भी शुरू कर दी हैं, जिसमें आज की आपकी क्लास सेकंड रहेगी और थर्टी बाई थर्टी सीरीज, यानी कि जो महत्व इसमें अभी जो रिसेंटली आपको प्रश्न पूछे गए हैं एग्जाम में पीवाईक्यू में, वही प्रश्न हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। एक से बढ़कर एक प्रश्न होगा और जो भी विद्यार्थी क्लास में लास्ट तक बना रहता है डेफिनेटली बहुत कुछ सीखने वाला, एक एक कॉन्सेप्ट को विधिवत तरीके से समझते हुए चलेंगे। ओके, पहला क्वेश्चन आपके सामने कहता है कि हावर्ड गार्डनर के सिद्धांत के अनुसार नर्तकियों, धावकों, अभिनेताओं के पास कौन सी बुद्धि होती है। आपको पता है हावर्ड गार्डनर का जो सिद्धांत है, ये कहते हैं कि बुद्धि का स्वरूप एकाकी ना होकर के बहुकारकी होता है और इनके अनुसार सामान्य बुद्धि में मुख्य रूप से सात तरह की क्षमताएं या बुद्धि सम्मिलित होती हैं, सभी एक दूसरे से स्वतंत्र होती हैं। इस तरीके से इन्होंने अपने सिद्धांत में बताया है। अभी यहाँ पे ये पूछ रहे हैं कि जो डांसर्स हैं, जो डांस करते हैं, जो एथलीट हैं, प्लेयर्स हैं, ठीक है, एक्टर्स हैं, इनमें कौन सी बुद्धि अधिक रहती है। तो देखिए इनके अंदर क्या होता है, बॉडली काइनेस्थेटिक इंटेलिजेंस अच्छी होती है, क्योंकि इनका अपने शरीर पर नियंत्रण बहुत अच्छा होता है। डांसर हो गए, है ना, खिलाड़ी हो गए, कैसे भाग करके तुरंत डाई मार करके कैच पकड़ लेते हैं, ठीक है। जो एक्टर्स होते हैं ये भी एक्शन करते हैं, तो इनका अपने शरीर पर पूर्ण नियंत्रण होता है। इनके अंदर शारीरिक गतिक संवेदनात्मक बुद्धि बहुत अच्छी होती है। इसके बारे में थोड़ा एक्सप्लेन करेंगे। देखिए यहाँ पे लिखा है बॉडी काइनेस्थेटिक इंटेलिजेंस, इस तरह की बुद्धि में अपनी शारीरिक गति पर नियंत्रण रखने की क्षमता बहुत अच्छी होती है। जो शरीर की गति है इस पर कंट्रोल बहुत अच्छा होता है, ठीक है। कैसे कैच पकड़ करके प्लेयर्स और नीचे गिर जाते हैं और जो बॉल होती है वो नीचे जमीन में टच तक नहीं होती है, ठीक है। तो ये क्या है, ये अपनी बॉडी पर कंट्रोल है। वस्तुओं को सावधानी पूर्वक एवं प्रवीण ढंग से बहुत स्किलफुली घुमाने, उपयोग करने की क्षमता इनके पास अच्छी होती है। इस तरह की बुद्धि डांसर्स में, जिम्नास्ट में जो व्यायाम करने वाले होते हैं उनमें अधिक होती है, जिन्हें अपने शरीर की गति पर पर्याप्त नियंत्रण रहता है, ठीक है। क्रिकेट खिलाड़ी हो गए, टेनिस खिलाड़ी हो गए, ठीक है, न्यूरोसर्जन, शिल्पकारी जो होते हैं, और इनमें ये बुद्धि अधिक होती है। जैसे जो शिल्पकार होते हैं वो कैसे अपने हाथ पर कंट्रोल करके बहुत छोटे छोटे माइन माइन तरीके से चीज़ों पर वो बना देते हैं, उकेर देते हैं, है ना, तो उसका अपने हाथ पर कंट्रोल होता है। अब जैसे जो कारपेंटर होता है, बढ़ई, वो कितने अच्छे तरीके से डिजाइन कर देता है लकड़ी के ऊपर, उनका अपने हाथों पर बहुत अच्छा कंट्रोल होता है, ठीक है। तो इनमें ये जो बॉडी काइनेस्थेटिक इंटेलिजेंस है बहुत अच्छी होती है यह और क्योंकि उन्हें इन्हें वस्तुओं का उपयोग बड़ा स्किलफुली करना होता है इनमें ये। तो आप समझ गए कि जो बॉडी काइनेस्थेटिक इंटेलिजेंस है इसका मतलब ये होता है कि अपने शरीर पर अच्छी पकड़। ओके, तो यहाँ पे हमारा प्रश्न के अकॉर्डिंग जो आंसर रहेगा वो क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। स्थानिक बुद्धि किन लोगों में अच्छी होती है? स्थानिक बुद्धि जैसे जिनमें स्थानिक बुद्धि अच्छी होती है उनको मैप का अच्छा नॉलेज होता है। जैसे कोई भी नक्शा आपने दे दिया, उनसे अगर आपने आप पूछना चाह रहे हैं कि यहाँ पे ये कौन सा ये स्थान कहाँ पे होगा, तो बड़ा जल्दी बता देंगे कि इस मैप में ये स्थान यहाँ पे हो सकता है या यहाँ पे होगा। और मैप हो गया, ग्लोब हो गया, कोई चार्ट दे दो, डिजाइनर जैसे आपके घर के डिजाइनर होते हैं, ठीक है, जो आपके घर का डिज़ाइन करते हैं, वो उनके अंदर स्थानिक बुद्धि बहुत अच्छी होती है। वो आपको बता देंगे कि इतनी जगह में आपका किचन कहाँ बनेगा, बेडरूम कहाँ बनेगा, वॉशरूम कहाँ बनेगा, ये सारी चीज़ें इनके अंदर स्थानिक बुद्धि बहुत अच्छी होती है। भाषाई बुद्धि की बात करें, इस तरह की बुद्धि में वाक्यों या शब्दों की जो जो समझ की क्षमता है वो बहुत अच्छी होती है। शब्दों के जो सीक्वेंस है, उनके बीच जो संबंध है उसको पहचानने की क्षमता इनके अंदर बहुत अच्छी होती है। ठीक है, भाषाई बुद्धि किसमें अधिक होती है? तो भाषाई बुद्धि में जैसे आपके कवि हो गए, ठीक है, कवि में जैसे डॉक्टर कुमार विश्वास को ले लीजिए, किस तरह से अपने शब्दों को, वाक्यों को प्रेजेंट करते हैं, है ना, किस तरीके से शब्दों से खेल जाते हैं, उनके अंदर भाषाई बुद्धि बहुत अच्छी है। दूसरी बात है जैसे अंतरावैयक्तिक बुद्धि, जिसके अंदर इंट्रापर्सनल इंटेलिजेंस होता है, ये लोग स्वयं विचार करने की क्षमता इनके अंदर होती है, स्वयं की कमजोरी को पहचानना, स्वयं की काबिलियत को पहचानना, स्वयं के साथ तर्क वितर्क करने की क्षमता इनके अंदर बहुत अच्छी होती है। जैसे आपके दर्शन दार्शनिक हो गए, संत महात्मा हो गए, इनके अंदर इंट्रापर्सनल इंटेलिजेंस बहुत अच्छी पाई जाती है। ठीक है, प्रश्न क्लियर, वेरी गुड। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने है। देखिए अगला प्रश्न कहता है कि यह शिक्षा कक्षा में लड़कों के लिए एक शिक्षक की टिप्पणी है। कक्षा में लड़कों के लिए शिक्षक की एक टिप्पणी है कि पुरुष बनो और लड़कियों की तरह व्यवहार मत करो। ये चीज किसको बढ़ावा देगी? क्या ये जेंडर इक्विटी की बात कर रहा है? क्या ये समानता की बात कर रहा है? नहीं, वो तो साफ कह रहा है कि पुरुष बनो, लड़कियों की तरह व्यवहार मत करो। क्या ये लड़कियों की तरह रोते हो, है ना? क्या लड़कियों की तरह मुंह लटकाए बैठे हो? क्या लड़कियों की तरह हाथ रख के बैठे हो? ये सब बातें, ये जेंडर इक्विटी नहीं है। ठीक है, ये जेंडर रूढ़िबद्धता है। ये क्या है? जेंडर स्टीरियोटाइप है और यह समाज के द्वारा स्थापित किया गया विचार है। समाज ने निर्धारित किया है कि तुम लड़के हो, तुम रो नहीं सकते, तुम ये काम नहीं कर सकते, तुम बाहर का काम करोगे, लड़कियां घर का काम करेंगी। ये जो विचार है ये समाज ने स्थापित किया है। जेंडर भूमिका में लचीलापन भी नहीं है, ना तो यहाँ पे जेंडर इक्वलिटी नजर आ रही है, ना तो ना इक्वलिटी ना इक्विटी और ना ही फ्लेक्सिबिलिटी नजर आ रही है। सीधा सीधा यहाँ पे जेंडर स्टीरियोटाइपिंग को बढ़ावा दिया जा रहा है, जेंडर रूढ़िबद्धता को बढ़ावा दिया जा रहा है, इसलिए ऑप्शन सी जो है वह हमारा राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, बच्चों के आकलन के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? बच्चों का आकलन करना है, क्या मूल्यांकन का प्राथमिक उद्देश्य तुलना है? क्या सिर्फ कंपैरिजन के लिए आप क्लास में बच्चों का टेस्ट ले रहे हैं, उनका मूल्यांकन कर रहे हैं? नहीं, मूल्यांकन का उद्देश्य होता है शिक्षण में सुधार करना, परीक्षा प्रणाली में सुधार करना, विद्यालय में सुधार करना, ये सब प्रात-, ये सब मूल्यांकन के उद्देश्य होते हैं। भाई अगर हम बच्चे का आकलन कर रहे हैं, मूल्यांकन कर रहे हैं, तो हम यही तो जानने का प्रयास कर रहे हैं ना कि बच्चों हमने पढ़ाया, लिखाया, सिखाया, बच्चे ने कितना सीखा, बच्चे की लर्निंग कहाँ तक हुई है। अगर कोई चीज़ समझ में नहीं आई है तो बालक को समझ में क्यों नहीं आई है, है ना। सिर्फ कंपैरिजन करना, इसके लिए हम मूल्यांकन थोड़ा ना कर रहे हैं, हम बच्चे को जानने के लिए। उससे अगर बच्चे के में कमी है या हमारे शिक्षण में कोई कमी है तो हम उसमें सुधार करेंगे, सिर्फ मूल्यांकन नहीं, सिर्फ तुलना नहीं, ठीक है। इसलिए ऑप्शन हट जाएगा। आकलन का प्राथमिक उद्देश्य चिंता और भय उत्पन्न करना, ये कौन सी बात हुई? चिंता और भय उत्पन्न आप आकलन इसलिए कर रहे हैं बच्चों को हम डरा सकें, नहीं, इसको भी काट दो। मूल्यांकन विभिन्न साधनों का उपयोग करके किया जाना चाहिए, बात तो ठीक लग रही है। मूल्यांकन में बच्चों के द्वारा स्व मूल्यांकन शामिल नहीं होना चाहिए, क्यों नहीं होना चाहिए भाई? बिल्कुल होना चाहिए। स्व मूल्यांकन में बच्चा अपने कार्यों का खुद मूल्यांकन करता है, जो भी उसने, जो भी पढ़ा लिखा या जो सीखा या जो भी उसने, मान लीजिए कोई टेस्ट उसका लिया गया और फिर उसको कहा गया कि अब इसको अपने आप चेक करो, तो बच्चा इसमें अपना खुद का मूल्यांकन करता है और होना भी चाहिए। सबसे बेस्ट ऑप्शन ये है कि मूल्यांकन विभिन्न साधनों का उपयोग करके किया जाना चाहिए। आप बच्चों से रिटन टेस्ट ले सकते हैं, ओरल टेस्ट ले सकते हैं, आप बच्चों को कोई प्रोजेक्ट दे करके उनका टेस्ट ले सकते हैं, ठीक है। और भी कई तरीके होते हैं जिनसे आप बच्चे का टेस्ट ले सकते हैं। तो अलग-अलग प्रकार के साधनों का प्रयोग करके बच्चों का, बच्चों का मूल्यांकन किया जाना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सी अधिगम अक्षमता लर्निंग डिसेबिलिटी से जूझने वाले छात्र की विशिष्ट पहचान विशेषताएं हैं। यानी कि जो बच्चा लर्निंग डिसेबिलिटी से जूझ रहा है उसकी क्या विशेषता है? पढ़ने में शब्दों या पंक्तियों लाइन को छोड़ देता है और स्पेलिंग्स में मिस्टेक करता है, ओके, हो सकता है। दो फीट की दूरी के परे चीज नहीं देख सकता, भाई बच्चा दृष्टिबाधित थोड़ना है जो नहीं देख सकता, यहाँ पे लर्निंग डिसेबिलिटी की बात हो रही है, इसलिए ये ऑप्शन कट जाएगा, ये राइट नहीं हो सकता। एक ही गतिक क्रिया को बार बार करता है, तो एक ही गतिक क्रिया को बार बार करने की जरूरत तो नहीं है, या मतलब नहीं करेगा, ये भी हटा दो, ठीक नहीं ऑप्शन। सत्तर डेसिबल की आवाज नहीं सुन सकता, भाई बच्चा श्रवण बाधित थोड़ना है जो आवाज नहीं सुन सकता, ये भी हटा दो। एक ही ऑप्शन बचता है बेस्ट, लर्निंग डिसेबिलिटी अगर बालक को है तो हो सकता है कि पढ़ने में शब्दों या पंक्तियों को वो छोड़ रहा हो, जो स्पेलिंग्स हो उसमें मिस्टेक कर रहा हो, प्रॉपर तरीके से रीडिंग ना कर पा रहा हो या उसकी मीनिंग ना समझ पा रहा हो, ये लर्निंग डिसेबिलिटी होती है। जो हम पढ़ा रहे हैं बच्चा उसको, अ, समझ नहीं पा रहा हो, उसको समझ में नहीं आ रहा हो, ये सब लर्निंग डिसेबिलिटी हो सकती हैं, ठीक है। बाकी ऑप्शन आपके गलत हैं। यहाँ तक बात क्लियर है।
प्रश्न कहता है कि माध्यमिक कक्षाओं में छात्रों की सक्रिय भागीदारी, यानी बच्चे एक्टिव होकर के इंगेज हो सकें क्लास में, तो उसको बढ़ावा कैसे दिया जाना चाहिए, उसको किसके द्वारा बढ़ाया जाना चाहिए? क्या सकारात्मक और नकारात्मक पुनर्बलन के द्वारा बच्चों की सक्रिय भागीदारी को बढ़ाया जाए? देखिए, सकारात्मक और नकारात्मक पुनर्बलन की बात कौन करते हैं? सकारात्मक और नकारात्मक पुनर्बलन की बात करते हैं स्किनर, जिन्होंने चूहे पर प्रयोग किया था। सकारात्मक पुनर्बलन का मतलब होता है कि जैसे हम बच्चे ने, बच्चे से हमने कोई प्रश्न पूछा, बच्चे ने आंसर दे दिया, हमने कहा गुड, वेरी गुड, बहुत अच्छा, या हमने बच्चे को कोई पुरस्कार दे दिया, वो सकारात्मक पुनर्बलन हो गया। ठीक है, उससे बच्चा और ज़्यादा सीखने की कोशिश करेगा। नकारात्मक पुनर्बलन का मतलब है कि बच्चे को हमने डांट फटकार दिया, उसको कोई दंड दे दिया, ठीक है, ये होता है नकारात्मक पुनर्बलन। तो यहाँ पे सिर्फ क्या हम पुरस्कार और पुरस्कार ही देते रहेंगे, क्या दंड ही देते रहेंगे? ठीक है, ये बात ठीक नहीं है, हटा दो। दूसरा कह रहा है निष्क्रिय श्रवण द्वारा। देखिए, निष्क्रिय शब्द जहां मिलेगा उसको तुरंत काट दो। भाई जब हमारी लिसनिंग पैसिव होगी तो लर्निंग एक्टिव कहां से हो जाएगी, अधिगम हमारा सक्रिय कहां से हो जाएगा? अगर श्रवण निष्क्रिय है तो अधिगम भी निष्क्रिय हो जाएगा, इसलिए ये भी हटा दो। सिर्फ कंपटीशन को बढ़ावा देंगे, सिर्फ कंपटीशन को बढ़ावा देंगे तो क्या बच्चे सक्रिय होकर के, एक्टिव होकर के एंगेज होंगे क्लास में? ये भी ऑप्शन ठीक नहीं है। पूछताछ और जांच की प्रक्रियाओं के माध्यम से अगर हम बच्चे के अंदर क्वेश्चनिंग या इंक्वायरी को प्रोत्साहन दे रहे हैं, बढ़ावा दे रहे हैं, तो बच्चे एक्टिव होकर के लर्निंग में पार्टिसिपेट करेंगे या जो है क्लास में इंगेज होंगे। ठीक है, पूछताछ और जांच की प्रक्रियाओं के माध्यम से सक्रिय भागीदारी को बढ़ाया जा सकता है। पूछताछ और जांच का मतलब जैसे हमने बच्चे को, हम बच्चों को प्रश्न पूछने का मौका देते हैं, बच्चे प्रश्न पूछते हैं, हम उनका विद्युत तरीके से आंसर देते हैं, बच्चे को सेटिस्फाई करते हैं, तो बच्चा जाहिर सी बात है उत्साहित होकर के, प्रोत्साहित होकर के, खुश होकर के पढ़ने आएगा। Option D is the right one in this question. प्रश्न कहता है एक शिक्षक को अपने विद्यार्थियों को किस प्रकार के लक्ष्य निर्धारित करने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए। एक टीचर अपने बालकों को, बच्चों को, विद्यार्थियों को किस प्रकार के लक्ष्य निर्धारित करने के लिए प्रोत्साहित करे? Mastery oriented, performance oriented, failure accepting या फेलर अवॉइडिंग। प्यारे दोस्तों, तीन तरह के ओरिएंटेशन होते हैं मोटिवेशन में। ठीक है, ये जो प्रश्न है ये मोटिवेशन का प्रश्न है, अभिप्रेरणा का प्रश्न है, थोड़ा इसको हम आपको समझाना चाहेंगे। ठीक है, ओरिएंटेशन की बात कर रहे हैं, किसकी बात कर रहे हैं? ओरिएंटेशन की। ठीक है, ओरिएंटेशन जो है हमने बताया तीन तरह के ओरिएंटेशन होते हैं मोटिवेशन में। पहला मान लीजिए परफॉर्मेंस ओरिएंटेशन हो गया, ठीक है, परफॉर्मेंस ओरिएंटेशन। दूसरा फेलर, फेलर ओरिएंटेशन, तीसरा है मास्टरी ओरिएंटेशन। ठीक है, ये जो परफॉर्मेंस ओरिएंटेशन होता है इसका मतलब होता है, जो प्रदर्शन उन्मुख है, इसका मतलब है कि आप सिर्फ जैसे फर्स्ट डिवीजन लाने के लिए पढ़ रहे हैं, आप सिर्फ 90% लाने के लिए पढ़ रहे हैं, कुछ भी हो जाए मुझे क्लास में फर्स्ट आना ही है, मुझे 90% लाना ही लाना है, नहीं तो मैं कंपटीशन से बाहर हो जाऊंगा।
इसलिए आप पढ़ रहे हैं, इसलिए आप प्रदर्शन करना चाहते हैं, परफॉर्मेंस कर रहे हैं। तो ये क्या है, ये परफॉर्मेंस ओरिएंटेशन होता है। फेलर ओरिएंटेशन, जो फेलर अवॉइडिंग है, इसका मतलब ये होता है कि आप सिर्फ फेल होने से बचने के लिए पढ़ रहे हैं। अगर मेरे 33% मार्क्स नहीं आए तो मैं फेल हो जाऊंगा, सिर्फ इसलिए रट्टा मार रहे हैं, सिर्फ इसलिए पढ़ रहे हैं कि फेल होने से किसी भी तरह से बच जाएं। और मास्टरी ओरिएंटेशन का मतलब होता है कि इसमें आप ये नहीं देखते पास होंगे फेल होंगे क्या होगा, बस आप मास्टरी हासिल करने के लिए पढ़ रहे हैं, आप किसी सब्जेक्ट को नॉलेज के लिए पढ़ रहे हैं, ज्ञान के लिए पढ़ रहे हैं। और जब नॉलेज के लिए पढ़ेंगे, जो भी सब्जेक्ट आपका है, मान लीजिए सीडीपी है, जब आप उसको हर एक कॉन्सेप्ट को समझेंगे जानेंगे तो नंबर तो अपने आप अच्छे आ जाएंगे, है ना। जब आप हमेशा से हर सब्जेक्ट को बहुत अच्छी तरह से पढ़ते आए हैं तो नंबर तो अच्छे आने ही आने हैं। तो ये जो मास्टरी ओरिएंटेशन है, इसके लिए टीचर को इनकरेज करना चाहिए कि बेटा हर एक चीज़ को बहुत डीपली जानो, बहुत डीपली समझो, नॉलेज के लिए सीखो, नॉलेज के लिए पढ़ो, ठीक है। हर सब्जेक्ट में मास्टरी हासिल करने का प्रयास करो। तो ये होता है जो है मास्टरी, महारत उन्मुख, ठीक है। तो यहाँ पे टीचर को क्या करना चाहिए, बालक को महारत उन्मुख हासिल करने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए, मास्टरी ओरिएंटेड, ठीक है। जब बच्चा मास्टरी ओरिएंटेड होगा, महारत हासिल करेगा तो नंबर अपने आप अच्छे आ जाएंगे, ठीक है। प्रदर्शन उन्मुख का मतलब कि जैसे कोई कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, अगर उसमें हमारे 90% नहीं आए तो हम कंपटीशन से बाहर हो जाएंगे, तो वहाँ पे आपको परफॉर्मेंस ओरिएंटेड होना पड़ता है, ठीक, ठीक है। विफलता को स्वीकार करने के लिए नहीं, असफलता से बचने के लिए। Option is the right one in this question. बहुत बेहतरीन प्रश्न आपके सामने है। एक व्यक्ति की धारणाएं उसके सीखने पर एक महत्वपूर्ण प्रभाव डालती हैं। निम्नलिखित में से कौन सी धारणा सीखने पर एक सकारात्मक प्रभाव डालेगी? कोई व्यक्ति है, उसने अपने लिए कुछ धारणाएं बना रखी हैं, ठीक है। कौन सी धारणा जो है वो उसके लर्निंग पर पॉजिटिव इफेक्ट डालेगी, सकारात्मक प्रभाव डालेगी? मुझ में जन्मजात कोई क्षमताएं मौजूद नहीं हैं। अगर मैं ये मान लूँ कि मुझ में जन्मजात कोई क्षमताएं मौजूद हैं ही नहीं, क्या ये मेरी लर्निंग पर सकारात्मक प्रभाव डालेगी? नहीं, किसी भी कंडीशन में नहीं। जब हम यही मान लेंगे कि हमारे अंदर कोई क्षमता ही नहीं है तो हम कहाँ से सीखेंगे? ना तो सीखने का प्रयास भी नहीं करेंगे, क्योंकि हमने मान लिया ना, हमने धारणा बना ली अपने बारे में कि हमारे अंदर कोई क्षमता है ही नहीं। शिक्षक हमेशा कठिन प्रश्न ही बनाते हैं। अगर हम ये धारणा बना लें, हम चाहें जो पढ़ लें, लेकिन टीचर प्रश्न पत्र ही ऐसा तैयार करते हैं कि हम पास हो ही नहीं पाते हैं, ये भी गलत धारणा है। अच्छे या बुरे अंक लाना अपने प्रयास पर निर्भर करता है। हाँ, अगर हम ये मान लें कि अगर हम अच्छे कि अच्छे या बुरे अंक जो आते हैं वो सिर्फ अपने प्रयास पर आते हैं, तो, तो जाहिर सी बात है इसका हमारी लर्निंग पर अच्छा प्रभाव पड़ेगा। हम सीखने के लिए कोशिश करेंगे, यानी कि हम मेहनत करेंगे कि हमारे नंबर अच्छे आएँ, क्योंकि हमने मान रखा है ना कि अपने प्रयास पर डिपेंड करता है, तो फिर जाहिर सी बात है हम अच्छे नंबर लाने के लिए बेहतर प्रयास करेंगे। भूगोल शास्त्र में मेरे कभी भी अच्छे अंक नहीं आए और मेरे प्रयास करने पर भी इसमें इसमें अच्छे अंक नहीं आ पाएंगे, ये भी इसका भी अच्छा प्रभाव नहीं पड़ेगा, सकारात्मक प्रभाव नहीं पड़ेगा। ये जो सी ऑप्शन है यही आपका बेस्ट है। अगर हम ये मानेंगे कि अच्छे या बुरे अंक लाना अपने प्रयास पर निर्भर करता है तो इसका हम पर सकारात्मक प्रभाव पड़ेगा। ठीक है, एक से बढ़कर एक सुपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। प्रश्न कहता है संरचनावाद का सिद्धांत। देखिए संरचनावाद जो सिद्धांत है इसके प्रतिपादक विल्हेम उंट हैं। कौन है? विल्हेम उंट जो है वो इस सिद्धांत के प्रतिपादक हैं। ठीक है, और इस सिद्धांत के अनुसार ये कहा गया है कि हर एक बच्चा स्वयं ज्ञान का निर्माण करता है और वो स्वयं के जो पूर्व अनुभव होते हैं बच्चे के, जो पहले से जो उसको एक्सपीरियंस है उसके साथ वो विद्यालय में प्रवेश करता है। सीखने में जो लर्नर है उसकी भूमिका को महत्वपूर्ण मानता है। संरचनावाद का सिद्धांत कहता है लर्निंग में जो लर्नर है, जो बालक है, उसकी भूमिका महत्वपूर्ण होती है और जिससे वह संसार के बारे में खुद की समझ बनाते हैं। इसलिए यहाँ पे ऑप्शन ए जो है वही राइट हो जाएगा। और सिद्धांत क्या कहता है कि यहाँ पे जो बालक है वो स्वयं ज्ञान का निर्माण करता है, खुद जो है ज्ञान का निर्माण करता है और जो भी उसको पहले से अनुभव है वो उसी के साथ विद्यालय में प्रवेश करता है। Option A is the right one in this question. Simple सा प्रश्न है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, बच्चे निम्न में से किस आधार पर अगले ज्ञान का निर्माण करते हैं? जो बच्चे होते हैं किस आधार पर? जो उनके लिए अप्रासंगिक है, जो चीज़ बच्चों के लिए रेलिवेंट ही नहीं है, जो प्रासंगिक ही नहीं है, उसके बेस पे कैसे वो ज्ञान का निर्माण कर सकते हैं, है ना। हटा दो इसको। जो वह पहले से समझते हैं, हाँ ठीक लग रहा है। जो उनके लिए अज्ञात है, जिस चीज़ के बारे में उनको ज्ञान ही नहीं है, जो चीज़ उनके लिए अज्ञात है उसके बेस पे कैसे अगले ज्ञान का निर्माण कर सकते हैं, ये भी हटा दो। जो उनके वर्तमान संज्ञानात्मक स्तर से बहुत परे है, जो चीज़ आपके कॉग्निटिव लेवल से बहुत परे है, जो आपकी समझ से बहुत परे है, उसके बेस पे कैसे आप नए ज्ञान का निर्माण कर सकते हो, ये भी हटा दो। एक ऑप्शन बचता है हमारा बी। आप जो, जो बालक यहाँ पे अगले ज्ञान का निर्माण कर रहा है वो उस बेस पे कर रहा है जो वो पहले से समझता है, जिससे, जिस चीज़ के बारे में उसको पहले से थोड़ा बहुत ज्ञान है, उसी बेस पे वो अपना नया ज्ञान तैयार कर लेता है। ठीक है भाई, पहले से जो हम थोड़े बहुत कक्षा छः सात आठ में जो आपने मैथ्स पढ़ी है उसी के बेस पे आप नाइन्थ की मैथ्स पढ़ रहे हैं, उसी के बेस पे आप क्लास टेंथ की मैथ्स लगा रहे होते हैं, क्योंकि उस बारे में आपको पहले से ज्ञान होता है। ठीक है, अगर पहले से जिस चीज़ का नॉलेज ही नहीं है उसके बेस पे हम नया ज्ञान क्रिएट नहीं कर सकते।
तो यहाँ पे जो आप पहले से समझते हैं उसी बेस पे अगले ज्ञान का वो निर्माण करते हैं। Option B is the right one. किन शैक्षिक परिणामों के द्वारा छात्रों में सार्थक अधिगम को प्रोत्साहित नहीं किया जा सकता? किसके बेस पे सार्थक अधिगम नहीं हो सकता, बच्चा अच्छे तरीके से नहीं सीख सकता? अन्वेषण और प्रयोग क्या इसके बेस पे नहीं सीखता? सीख सकता है। इसी, इसके बेस पे तो बच्चा और ज़्यादा जो है कि इंगेज होकर के सीखता है, इससे तो बच्चा और ज़्यादा प्रोत्साहित होकर के सीखता है। जब हम बच्चे को अन्वेषण का काम देते हैं, एक्सप्लोर कर, कर करता है बच्चा, एक्सपेरिमेंट करता है, प्रयोग करता है, लैब में जा कर के एक्टिविटी करता है, प्रयोग करके देखता है, है ना, तो इससे बच्चे का लर्निंग सार्थक होती है। अधिसंज्ञानात्मक कौशलों का विकास, जब बच्चा संज्ञानात्मक कौशल, जब बच्चे के अंदर संज्ञानात्मक कौशलों का विकास होता है, स्किल्स को सीखता है, तब वो बेहतर सीखता है। जब बच्चा डिस्कशन करता है, डिबेट करता है, किसी टॉपिक को लेकर के डिबेट करता है, ग्रुप के साथ बैठ करके किसी टॉपिक को लेकर जब डिबेट होती है, तब उसका नॉलेज वो गेन करता है, दूसरे के विचारों को जानता है, समझता है, अपने विचार दूसरों के सामने रखता है। इससे बच्चे की जो अधिगम है वो और ज़्यादा सार्थक होती है, बच्चा सीखने के लिए प्रोत्साहित होता है। वेरी गुड, हमसे नहीं पूछ रहा। निष्क्रिय सुनने का कौशल, देखिए मैंने अभी पहले भी कहा था, यदि लिसनिंग पैसिव है तो हमारी लर्निंग भी पैसिव हो जाएगी। ये जो है बच्चे को लर्निंग के लिए प्रोत्साहित नहीं करता। Option D is the right one in this question. Okay, इतनी बात क्लियर है। प्रश्न कहता है कि कथन ए, स्कूलों को माता-पिता को किसी भी तरह से उनके बच्चों की शिक्षा में शामिल नहीं करना चाहिए। अरे भाई क्यों नहीं करना चाहिए? जो बच्चे की, हम बच्चे को जो पढ़ा रहे हैं, बच्चा उसको सीख रहा है नहीं सीख रहा है, बच्चे के अंदर कुछ कमियां हैं या अच्छाइयां हैं, हमें उनके पेरेंट्स तक शेयर करना चाहिए। हम उनके पेरेंट्स से अगर बातचीत नहीं करेंगे तो कैसे जानेंगे कि बच्चा घर पे क्या करता है क्या नहीं करता है, पढ़ता है लिखता है नहीं पढ़ता लिखता है। ठीक है, तो इस, ये तो ऑप्शन गलत हो गया, बिल्कुल गलत हो गया। समुदाय के साथ संपर्क स्थापित करने से विद्यार्थियों के अर्थपूर्ण अधिगम में बाधा उत्पन्न होती, बाधा नहीं उत्पन्न होती है, इससे हमें सकारात्मक चीज़ें मिलती हैं। जैसे जिस भी समुदाय के बच्चे हैं, जहाँ से बच्चे आ रहे हैं, अगर हम उनसे संपर्क स्थापित करेंगे तो हमें उस समुदाय के बारे में जानकारी मिलेगी, हमें बच्चे के बारे में जानकारी मिलेगी। तो ये भी ऐसा नहीं कि अर्थपूर्ण अधिगम में बाधा उत्पन्न करता है, ये यहाँ से हमें सकारात्मक रिजल्ट मिलता है, पॉजिटिव रिजल्ट मिलता है। तो ये भी ऑप्शन गलत हो गया, दोनों ही गलत है यहाँ पे, किसी भी कंडीशन में दोनों सही नहीं है, यानी कि ए और आर दोनों गलत हो जाते हैं। ओके, इतनी बात होती है क्लियर। अगला प्रश्न लीजिए। देखिए प्रश्न कहता है कि विकास एक डैश प्रक्रिया है जिसकी शुरुआत डैश के समय होती है। हमने दो क्लास जो है पढ़ा दी है इसकी विकास की, ठीक है, उसको आप देखिएगा। विकास एक प्रक्रिया है। विकास कैसी प्रक्रिया है? विकास जीवन भर चलने वाली प्रक्रिया है। विकास गर्भ से कब्र तक जाता है।
जिसकी शुरुआत कहाँ से हो जाती है? माँ के गर्भ से, यानी कि गर्भधारण से ही डेवलपमेंट शुरू हो जाता है, इसलिए गर्भ से कब्र तक जाता है। ओके, ए ऑप्शन जो है आपका वह राइट हो जाता है। चलिए, इतनी बात क्लियर है। बहुत बेहतरीन प्रश्न है कि किस चरण में बच्चे मूर्त समस्याओं को तर्कपूर्ण ढंग से सुलझा पाते हैं, परंतु उन्हें निगमनात्मक सोच करने में कठिनाई होती है। अब यहाँ पे बच्चा जो है मूर्त समस्याओं को, जो उसके सामने प्रॉब्लम्स हैं, उनको थोड़ा तर्कपूर्ण ढंग से सुलझा तो पा रहा है, लेकिन किसी खास निष्कर्ष पे नहीं पहुँच रहा है। ये कंडीशन किस अवस्था में आएगी? ये आएगी आपकी मूर्त संक्रियात्मक अवस्था में, और यह जो अवस्था है वह सात से ग्यारह वर्ष तक की होती है। यहाँ पे बच्चे में क्या होता है कि तार्किक चिंतन होने लगता है। जैसे जैसे मान लीजिए पच्चीस दिसंबर जो क्रिसमस डे होता है, उसमें कहते हैं कि जैसे सेंटा क्लॉज सबके घर घर आएंगे। बच्चे क्या कहते हैं कि आज सेंटा क्लॉज शाम को आएंगे, रात में आएंगे, हम तकिए के नीचे ये रख लेते हैं, वो रख लेते हैं, सेंटा क्लॉज आएंगे। लेकिन अब जब बच्चा यहाँ से इस उम्र में होता है, अब बच्चा सोचता है सेंटा क्लॉज यार, सेंटा क्लॉज का झोला इतना बड़ा तो नहीं होगा जिसमें सब कुछ समा जाए, या फिर सेंटा क्लॉज एक ही रात में सबके घर कैसे जा सकते हैं, नहीं जा सकते। यहाँ पे बच्चा अब तर्क लगाने लगता है। जो बच्चा पहले सोच रहा था कि आज रात में सेंटा क्लॉज आएंगे, हमारी विश पूरी करेंगे, अब वो सोचने लगता है कि एक ही रात में सबके घर कैसे जाएंगे, या इतना बड़ा झोला तो उनका नहीं होगा कि उसमें सब कुछ भर लाएं, जो हम मांग रहे हैं हमको भी दे रहे हैं, जो पड़ोसी मांग रहा है उसको भी दे रहे हैं। तो यहाँ बच्चा तर्क लगाने लगता है, लेकिन तार्किक ढंग से किसी भी निष्कर्ष पर नहीं पहुंचता है। इसलिए ऑप्शन नंबर जो आपका सी रहेगा वह राइट हो जाएगा। प्रश्न कहता है कि जीन पियाजे के अनुसार बच्चों में अर्थपूर्ण अधिगम किस प्रक्रिया में होता है, किस प्रोसेस में उनमें जो है कि मीनिंगफुल लर्निंग होती है। उद्दीपन और प्रक्रिया के अनुबंध की प्रक्रिया में, देखिए उद्दीपन, प्रक्रिया, अनुबंध, इसकी बात कौन करते हैं? इसकी बात थॉर्नडाइक करते हैं। कौन करते हैं? इसकी बात थॉर्नडाइक करते हैं, जिन्होंने बिल्ली पर प्रयोग किया था। आ, उनके अकॉर्डिंग अनु, जब सही अनुक्रिया का संबंध विशेष उद्दीपन के साथ हो जाता है तब इस संबंध को लर्निंग कहते हैं। तो इसकी बात थॉर्नडाइक करते हैं। बात यहाँ पे जीन पियाजे की हो रही है, तो थॉर्नडाइक वाला ऑप्शन यहाँ पे कट जाएगा। दूसरा होता है, दूसरा कहता है कि अर्थपूर्ण अधिगम तब होता है जब इनाम और सजा का प्रयोग हो। क्या आप बच्चे को हमेशा इनाम और सजा ही देते रहेंगे? ये भी जो है कि ठीक नहीं है ऑप्शन। जब वयस्क नियंत्रण लेते हैं और व्याख्यान देते हैं, यानी कि अडल्ट्स कंट्रोल लेते हैं और एक्सप्लेन करते हैं। यहाँ केवल एक्सप्लेन करने से भी अर्थपूर्ण अधिगम नहीं होगा, सिर्फ व्याख्यान देने से भी अर्थपूर्ण अधिगम नहीं होगा, क्योंकि जब आप सिर्फ व्याख्यान दे रहे होंगे तो बच्चा उससे भी बोर हो जाएगा।
बच्चा वहाँ पे पैसिव होता है, लेकिन अर्थपूर्ण अधिगम वही होगा जहाँ बच्चा खुद एक्टिव होगा, खुद बच्चा इन्वॉल्व होगा। तो उसके लिए खुद से आरंभ की गई गतिविधि, जब बच्चा खुद कोई एक्टिविटी को शुरू करता है और खोज करता है, एक्सप्लोर करता है, तब बच्चे का अधिगम अर्थपूर्ण होता है, मीनिंगफुल होता है, क्योंकि इसमें बच्चा खुद इन्वॉल्व होता है, इंगेज होता है। जिन प्याजे ने कहा है कि बच्चे नन्हे वैज्ञानिक हैं, है ना, तो यहाँ पे ऑप्शन डी आपका राइट हो जाएगा। प्रश्न कहता है कोहलबर्ग के अनुसार नैतिक विकास के पूर्व पारंपरिक स्तर की क्या विशेषता है। ये प्री कन्वेंशनल लेवल की बात कर रहा है कि जो प्री कन्वेंशनल लेवल होता है इसकी क्या विशेषता है। इस बात पर इस बात पर ध्यान कि सांस्कृतिक कारक और नैतिक विकास को कैसे प्रभावित करते हैं, या नियमों का पालन अवज्ञा या बुरे परिणामों से निर्धारित होता है। जो नियमों का पालन है वो अवज्ञा या बुरे परिणामों से निर्धारित होता है। व्यक्ति अपने कार्यों के परिणामों पर ध्यान केंद्रित करने की बजाय दूसरों की अपेक्षाओं को बनाए रखने का प्रयास करता है। खुद चुने हुए नैतिक सिद्धांतों का पालन जो सार्वभौमिक है। इसमें पूर्व पारंपरिक स्तर की बात कर रहा है कि इसमें इसकी क्या विशेषता है। यह है लॉरेंस कोहलबर्ग का नैतिक विकास का सिद्धांत, जिसमें इन्होंने बताए हैं कितने, तीन लेवल और छह चरण। ठीक है, कोहलबर्ग ने नैतिकता के तीन स्तर छह चरण बताए हैं। प्रश्न हमारा जो है वो यहाँ से पूछ रहा है प्री कन्वेंशनल लेवल से। देखिए जो पहला लेवल है यह है प्री पूर्व लौकिक स्तर, प्री कन्वेंशनल लेवल। ये अवस्था चार वर्ष से दस वर्ष तक की होती है। इस अवस्था में नैतिक तर्कणा या मोरल रीजन दूसरे लोगों के मानकों से निर्धारित होता है, न कि सही या गलत के अपने आंतरिक मानकों के द्वारा। बच्चे यहाँ किसी भी व्यवहार को अच्छा या बुरा उसके भौतिक परिणामों के आधार पर कहते हैं। कोई उसका रिजल्ट क्या निकलेगा, यानी कि किसी चीज़ को अच्छा या बुरा तब कह रहे हैं उसके भौतिक परिणाम के बेस पे क्या आखिर उसका रिजल्ट है क्या निकलेगा। जैसे आज्ञा एवं दंड की अवस्था, इसमें क्या है, अच्छा या बुरा कार्य पूरी तरह से उसके रिजल्ट पर डिपेंड करता है। बालक दंड के भय से बड़ों की आज्ञा का पालन करता है, लेकिन किसी गलत क्रिया को गलत नहीं मान सकता अगर वो यदि यह क्रिया पहचानी ना जाए और दंडित न किया जाए। अब यहाँ पे इसको समझिए, जैसे कहता है कि दंड के भय से बड़ों की आज्ञा का पालन करता है। आपके घर मेहमान आते हैं, बच्चा उनको नमस्ते नहीं करता, पैर नहीं छूता है। जब जब वो चले जाते हैं तब आप बच्चे पर टूट पड़ते हैं, उसको कहते हैं तुमने पैर क्यों नहीं छुए, नमस्ते क्यों नहीं की, तुमने हमारी बेइज्जती करा दी। फिर जब अगली बार मेहमान आता तो बच्चा दौड़ करके पैरों में गिर जाता है। क्यों? वो यहाँ पे आज्ञाकारी नहीं हो गया, वो दंड के भय से कि बेटा मेहमान चले जाएंगे फिर मेरे पे क्या बीतेगी, इस डर से, उस भौतिक परिणाम की वजह से उसने वो पैर छू रहा है। तो ये आज्ञा दंड की अवस्था कहलाती है, जहां बच्चा डर के भय से काम करता है।
अच्छा, यानी कि जहां बच्चा, अ, उसके रिजल्ट के बेस पे अच्छा या बुरा कार्य पूरी तरह से उसके परिणाम पर डिपेंड करते हैं। ओके, आई बात समझ में? तो इसमें हमारा हो जाएगा गुड और bad is determined by the consequences of obeying और डिसओबेइंग रूल्स, यानी कि नियमों का जो पालन है वो उसके बुरे परिणामों से निर्धारित होता है। Option B is the right one. लेवाइगोत्स्की के अनुसार बच्चों की संज्ञानात्मक क्षमता पर अपने से अधिक योग्य व्यक्तियों के साथ अंतःक्रिया का क्या प्रभाव पड़ता है? आपको पता है लेवाइगोत्स्की ने समाज और संस्कृति के साथ अंतःक्रिया करने पर जोर दिया है। ये कहते हैं जब बच्चा समाज के लोगों के साथ उठता बैठता है तो फिर वो बेहतर सीखता है और समाज के साथ अंतःक्रिया करने से उसकी लर्निंग होती है। क्या जब बच्चा अपने से, अ, अधिक योग्य व्यक्तियों के साथ अंतःक्रिया करेगा, उनके साथ उठेगा बैठेगा रहेगा, क्या कोई प्रभाव नहीं पड़ता? नहीं, प्रभाव पड़ता है। हम जैसे लोगों के साथ रहेंगे वैसा हम पर प्रभाव पड़ता है। जैसे हम अपने सीनियर लोगों के साथ रहेंगे तो उनकी हैबिट्स अपने अंदर लेते हैं, उनके आचार विचारों को हम धारण करते हैं। तो ये क्या करता है? फैसिलिटेट करता है। क्या करता है? फैसिलिटेट करता है, यानी कि हमारी संज्ञानात्मक क्षमता को बढ़ाता है। ओके, तो ऑप्शन यहाँ पे जो सी रहेगा वह राइट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, अगला प्रश्न आपके सामने है, लेवाइगोत्स्की का ही प्रश्न है। इनके अनुसार सीखना व्यवहार में मापा जा सकने वाला बदलाव है या सीखने को सामाजिक परिवेश से अलग होकर नहीं देखा जा सकता। बात तो ठीक है, सीखने को सामाजिक परिवेश से अलग होकर नहीं देखा जा सकता क्योंकि जो लर्निंग है वो समाज और संस्कृति के साथ रह करके ही होती है। सीखना सकारात्मक और नकारात्मक पुनर्बलन पर निर्धारित होता है, ऐसा भी नहीं है। सकारात्मक नकारात्मक पुनर्बलन का जो कॉन्सेप्ट है वो किसने दिया है? स्किनर ने दिया है। ठीक है, सीखने में ध्यान केंद्रित करने की प्रक्रियाएं और स्मृति के भंडार शामिल हैं, ये भी ऑप्शन ठीक नहीं है। बेस्ट ऑप्शन यह है कि सीखने को, लर्निंग को समाज से अलग करके नहीं देखा जा सकता क्योंकि ये समाज और संस्कृति पर बहुत बहुत बल देते हैं। कहते हैं कि बालक समाज के लोगों के साथ रह करके ही सीखता है, समाज के साथ अंतःक्रिया करके ही सीखता है। नेक्स्ट प्रश्न कहता है कि अंतःवैयक्तिक बुद्धि की क्षमताओं में क्या शामिल है? आपको पता है अंतःवैयक्तिक बुद्धि की बात कौन कर रहे हैं? हावर्ड गार्डनर कर रहे हैं। ठीक है, जिन्होंने बुद्धि, अ, जिसने, जिन्होंने कहा कि बुद्धि एकाकी ना होकर के बहुकारकीय होती है, सात तरह की मुख्य प्रकार से बुद्धियों को बताया है। ये कहते हैं कि अंतःवैयक्तिक बुद्धि जिस व्यक्ति में होती है उसमें इसकी ये जो क्षमता हो, बुद्धि जो होती है अंतःवैयक्तिक, इसकी क्या क्षमता होती है? तो जिस व्यक्ति में ये इंट्रापर्सनल इंटेलिजेंस होती है वह अपनी भावनाओं से अवगत होता है, अपनी क्षमताओं को पहचानता है, अपने ऊपर सोच विचार कर पाता है, अपने अंदर पॉजिटिव चीज़ों को ढूंढ पाता है, निगेटिव अपनी यानी कि अपनी कमजोरी को, अपनी काबिलियत को पहचान पाता है। ठीक है, ये प्रेरणा और भावनाओं सहित स्वयं को समझने की क्षमता इसके अंदर बहुत होती है। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन जो आपका बी रहेगा वह राइट होगा।
इतनी बात क्लियर है, वेरी गुड। अगला प्रश्न कहता है कि एक शहर को डिजाइन करने वाले एक वास्तुकार और एक जटिल चित्र पर काम करने वाले कलाकार में कौन सी बुद्धि अधिक होने की संभावना है। मैंने आपसे कहा था जो एक डिज़ाइन करने वाला है, शहर को डिज़ाइन कर रहा है या आपके घर को डिज़ाइन कर रहा है, उसके अंदर स्थानिक बुद्धि बहुत अच्छी होती है, स्पेशल इंटेलिजेंस बहुत अच्छी होती है। ये लोग क्या करते हैं कि अब उस स्थान की इमेज अपने दिमाग में बना लेते हैं कि यहाँ पे इस स्थान पे ये चीज़ आएगी, यहाँ पे ये चीज़ आएगी, इस तरीके से चीज़ों को वो डिज़ाइन कर देते हैं। नेक्स्ट प्रश्न कहता है कि एक प्रगतिशील कक्षा में पाठचर्या किस प्रकार की होनी चाहिए। जो सिलेबस हो, जो पाठचर्या हो, किस प्रकार का होना चाहिए। बेहद कठोर होना चाहिए? बिल्कुल नहीं। विषयों को खंडित रूप से संगठित करती है जिसमें विषयों का कोई पारस्परिक संबंध ना हो। क्यों ना हो भाई, ऐसी पाठचर्या हो जो आपस में संबंधित हो, है ना, टॉपिक्स आपस में रिलेट करते हों और बच्चों की रुचियों और क्षमताओं के अनुरूप संगठित की जाती है। वेरी गुड, पाठचर्या ऐसी होनी चाहिए जो बच्चों की रुचि के अनुसार हो, उनकी क्षमता के हिसाब से हो, असंगत टुकड़ों में प्रस्तुत करती हो, बिल्कुल नहीं। Option C is the right one. पाठ्यचर्या कैसी हो? बच्चे के इंटरेस्ट के हिसाब से, जिसमें बच्चे रुचि रखते हो, बच्चों की क्षमता के अनुरूप होनी चाहिए। Option C is the right one this question. प्रश्न कहता है कि डैश के साथ संघर्ष करने वाले छात्रों को अक्सर गणितीय अवधारणाओं और गणना में कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। यदि बालक को गणितीय समस्या है, मैथ्स रिलेटेड प्रॉब्लम है, तो जाहिर सी बात है वह डिस्कैलकुलिया से ग्रसित होगा, गुणज वैकल्य से ग्रसित होगा। डिस्कैलकुलिया, कैलकुलन से, कैलकुलेशन से ध्यान रखिएगा कि यह मैथ्स से रिलेटेड प्रॉब्लम क्रिएट करता है। डिसलेक्सिया का मतलब होता है कि बच्चा जिस जो लिखा हुआ है उसको समझ नहीं पाता है, बी को डी पढ़ देता है और गॉड को डॉग पढ़ देता है, हु को हाउ पढ़ देता है, इस तरीके से। डिस्ग्राफिया का मतलब है बच्चे को लिखने में समस्या आएगी। ऑटिज्म का मतलब होता है कि ये, ये एक ऐसी स्थिति होती है जिसमें लोगों को दूसरों के साथ बातचीत करने में, उनसे सीखने में, व्यवहार करने में दिक्कत आती है, ठीक है, और ये एक प्रकार का विकार है। तो इस तरीके से यहाँ पे ऑप्शन हमारा according to the question dyscalculia जो है वह राइट हो जाएगा। आज का लास्ट प्रश्न प्यारे दोस्तों, और आप कमेंट करके बताएंगे क्लास कैसी रही। प्रश्न कहता है कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 जैसी शिक्षा की समकालीन नीतियाँ बच्चों में कौन से कौशल विकसित करने का प्रस्ताव करती हैं। ये बच्चों के अंदर क्या समझ लो, समालोचनात्मक चिंतन, जिसमें बच्चा जिसमें बच्चा किसी भी फैक्ट को, किसी भी घटना को जानता है, समझता है और उसको उसका मूल्यांकन करता है, विश्लेषण करता है, संश्लेषण करता है, उसको प्रयोग कर, करता है, ये क्या वो डेवलप करने के लिए प्रस्ताव करती है, या स्मरण और उत्पादन? परीक्षा के लिए सीखना बिल्कुल हटा दो, रटना भी हटा दो। यहाँ पे सिर्फ रिकॉल रिप्रोडक्शन भी नहीं होगा। बेस्ट ऑप्शन है हमारा समालोचनात्मक चिंतन। एनईपी 2020 कहती है कि बच्चे को आप ऐसा बनाओ कि किसी भी इंफॉर्मेशन के की जो आ, का जो कॉन्सेप्ट है उसको अनुप्रयोग कर सके, विश्लेषण कर सके, संश्लेषण कर सके, मूल्यांकन करने की बौद्धिक प्रक्रिया जो है, बौद्धिक क्षमता बालक के अंदर होनी चाहिए। तो ऑप्शन यहाँ पे ए आपका राइट हो जाएगा। ये थे आज के प्रश्न। कैसे रही क्लास कमेंट करके जरूर बताइए। Thank you so much, मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट क्लास में।